नमस्कार विद्यार्थियों, स्वागत है आपका हमारे चैनल yoga Education India में। विद्यार्थियों, जैसा कि आप UGC NET JRF परीक्षा में पूछे गए प्रश्न पत्रों को हल कर रहे हैं, बगैर स्किप किए पूरा वीडियो जरूर देखिएगा। यह वीडियो आपके लिए बहुत उपयोगी साबित होने वाला है। और अगर पहली बार चैनल पर जुड़े हैं तो चैनल को subscribe जरूर कीजिएगा और स्वयं देखना, दूसरे बच्चों को भी जरूर शेयर करना। चलिए हल करते हैं। प्रश्न नंबर वन, प्रश्नोपनिषद के अनुसार रई के अंतर्गत निम्नलिखित में से किन का संयोजन शामिल है? यहाँ देखिए, ए सूर्य, स्थूल, कृष्ण, दिन। रई से पूछा गया, ध्यान रखना। बी सूक्ष्म, सूर्य, दिन, शुक्ल। सी सूक्ष्म, चंद्र, दिन, शुक्ल। डी स्थूल, चंद्र, रात्रि, कृष्ण। जल्दी से सेलेक्ट करें और स्वयं आप वीडियो को रोकें, उसके बाद हल करें। डी ऑप्शन करेक्ट होगा। विद्यार्थियों, प्रश्नोपनिषद के अनुसार रई के अंतर्गत स्थूल, चंद्र, रात्रि, कृष्ण का संयोजन है। नेक्स्ट, योग वशिष्ठ का सिद्धांत कहलाता है। ए द्वैत, बी अद्वैत, सी द्वैताद्वैत, डी विशिष्ट अद्वैत। तो योग वशिष्ठ का सिद्धांत विशिष्ट अद्वैत। विद्यार्थियों, योग वशिष्ठ का सिद्धांत अद्वैत सिद्धांत के नाम से जाना जाता है। अद्वैत का अर्थ है ब्रह्म, ठीक। और अद्वैत सिद्धांत के प्रवर्तक शंकराचार्य जी हैं। इसे शांकर वेदांत के नाम से भी जाना जाता है, जबकि द्वैत सिद्धांत के प्रवर्तक माधवाचार्य हैं एवं रामानुजाचार्य विशिष्ट अद्वैत के समर्थक या प्रतिपादक हैं। तो आपने अच्छे से समझ लिया होगा। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा चतुर्व्यूह के अंतर्गत आता है? ए वितर्क विचार आनंद अस्मिता, बी ज्ञान धर्म ऐश्वर्य वैराग्य, सी मैत्री करुणा मुदिता उपेक्षा, डी हे हेतु हान हानोपाय। जल्दी से सेलेक्ट करें और यह योग सूत्र में है, जैसे कि आपने पढ़ रखा होगा। तो डी हे हेतु हान हानोपाय। और इस इन सब के विषय में ज़्यादा विस्तृत जानना चाहते हो तो मेरा पिछला वीडियो देख सकते हैं, इन सभी पर वीडियो बना हुआ है। नेक्स्ट, महर्षि पतंजलि के अनुसार किनका संयोग दुख का कारण है? महर्षि पतंजलि के अनुसार ए दृष्टा और गुण, बी दृष्टा और चित्त, दृष्टा और दृश्य, डी जीवात्मा और परमात्मा। किसके संयोग से? संयोग दे, देखना।
तो विद्यार्थियों, महर्षि पतंजलि योग दर्शन के प्रवर्तक माने जाते हैं। इन्होंने अपनी पुस्तक योग सूत्र में यानी ग्रंथ में दृष्टा और दृश्य के विषय में विस्तार से व्याख्या किया है। और देखना चाहते हैं तो पिछला वीडियो हमारा देख सकते हैं। तो ऑप्शन सी, दृष्टा और दृश्य। नेक्स्ट, सर्वरत्नोपास्थानम किसका परिणाम है? ए अपरिग्रह, बी प्रत्याहार, सी सत्य, डी अस्तेय। विद्यार्थियों, सर्वरत्नोपास्थानम अस्तेय का परिणाम है। अष्टांग योग के अंतर्गत अष्टांग मतलब आठ अंग, यम नियम आसन प्राणायाम प्रत्याहार धारणा ध्यान समाधि, इनमें यम तथा नियम के पांच पांच उपभेद होते हैं। अस्तेय नियम के अंतर्गत आता है। तो ऑप्शन आपने सिलेक्ट कर लिया होगा डी। नेक्स्ट, धारणा ध्यान समाधि किसके बहिरंग हैं? ए संप्रज्ञात समाधि के, बी निर्बीज समाधि के, सी प्रत्याहार के, डी क्रिया योग के। तो धारणा ध्यान समाधि किसके बहिरंग हैं? निर्बीज समाधि के। विद्यार्थियों, धारणा ध्यान समाधि निर्बीज समाधि के बहिरंग हैं, यानी धार ध्यान धारणा नहीं धारणा ध्यान और समाधि अष्टांग योग के अंतर्गत आते हैं और इसका वर्णन योग सूत्र में मिलता है। नेक्स्ट, एक सेकंड, घेरंड संहिता के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सी ध्यान की उत्तम विधि है? ए प्रणव, बी स्थूल ध्यान, सी ज्योत ध्यान, डी सूक्ष्म ध्यान। घेरंड संहिता के अनुसार पूछा गया है। तो घेरंड संहिता के अनुसार उत्तम ध्यान है सूक्ष्म ध्यान। विद्यार्थियों, इसकी विशेषता है सहस्रार दल कमल। इसके पश्चात बारह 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 दलों वाला कमल, जिसके प्रत्येक दल पर बीज मंत्र लिखा है, वाद और बिंदु का प्रतीक है। दो हंस और गुरु एवं उनकी शक्ति अनाहत ध्यान के पश्चात चेतना सूक्ष्म होती है, तो उसे सूक्ष्म ध्यान कहते हैं। नेक्स्ट, शिव संहिता के अनुसार एक समय में कुंभक के कितने चक्रों का अभ्यास किया जाना चाहिए? किसके अनुसार? शिव संहिता के अनुसार। ऑप्शन को देखें। A twenty, B forty, C sixty, D eighty. तो शिव संहिता के अनुसार ए ऑप्शन करेक्ट होगा, बीस चक्रों का। नेक्स्ट, और शिव संहिता के में विस्तृत जानना चाहते हो तो यूट्यूब पर वीडियो बने हुए हैं, आप देख सकते हैं। जीवित कोशिका की कौन सी संरचना जैव प्रोटीन संश्लेषण के लिए जिम्मेदार है? किसके लिए? जैव प्रोटीन संश्लेषण के लिए। A Golgi apparatus, B mitochondria, C lysosome, D ribosome. जल्दी सेलेक्ट करें। तो विद्यार्थियों, प्रत्येक कोशिका में हजारों राइबोसोम होते हैं जो खुरदरे एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम की बाहरी सतह पर बिंदुओं के आकार की तरह संरचना होती है। जीवित कोशिका की राइबोसोम की संरचना जैव प्रोटीन संश्लेषण के लिए जिम्मेदार है। राइबोसोम को प्रोटीन की फैक्ट्री भी कहा जाता है। किसकी? प्रोटीन की फैक्ट्री। तो डी ऑप्शन करेक्ट। नेक्स्ट, छोटे बच्चों में विटामिन डी की कमी होने वाली बीमारी है, मतलब विटामिन डी की कमी होती है तो कौन सी बीमारी होती है, उत्पन्न हो जाती है? A rickets, B osteomalacia, C osteoporosis, D keratomalacia. जल्दी सेलेक्ट करें। छोटे बच्चों के लिए पूछा गया है। तो विद्यार्थियों, विटामिन डी कैल्सीफेरॉल, क्या कैल्सीफेरॉल की कमी से रिकेट्स नामक रोग हो जाता है, यानी सूखा रोग। कौन सा? सूखा रोग जिसे आम भाषा में बोला जाता है। सूखा रोग बच्चों में होता है। बच्चों में हड्डियां की नरमाई या कमजोर होने को सूखा रोग कहते हैं। विटामिन डी की कमी से रिकेट्स, ऑस्टियोमलेशिया, ऑस्टियोपोरोसिस, टिटेनी, दांतों की गुहिकाएं होती हैं। स्रोत इसके क्या होंगे? सूर्य की किरणें, दूध, मक्खन व मछली का तेल, टमाटर, पीली गाजर, अंडे की जर्दी आदि से इसे प्राप्त किया जा सकता है विटामिन डी। तो आशा करते हैं आपने बहुत अच्छे समझ लिया। हाँ, ये छोटे बच्चों के लिए रिकेट्स, ए ऑप्शन करेक्ट होगा।
जहाँ कहीं ना समझ में आए कमेंट बॉक्स में शेयर करना, मैं आपको दोबारा समझा दूंगी। स्वयं देखना, दूसरे बच्चों को ज़रूर शेयर करना और आप अपने अनुभव ज़रूर शेयर किया करें। आपको किस प्रकार से ये वीडियो लग रहे हैं, कैसे उपयोगी साबित हो रहे हैं, शेयर ज़रूर करिएगा। धन्यवाद विद्यार्थियों।